नमस्कार, exotic web media digital channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और हेल्थ अवेयरनेस के आज के हमारे कार्यक्रम में हमारे साथ है Dr NEEL PATEL, जो CONSULTANT UROLOGIST है Love N Care Hospital से। नील जी, आपका स्वागत करती हूँ हमारे स्टूडियो में। और आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो मैं पहले आपको बता दूँ, क्योंकि जो भी दर्शक हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं वो अभी से जुड़ जाए। आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो है किडनी और पेशाब की समस्या और हम। तो इसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे और बहुत सारी जानकारी आप सबको देंगे, जो नील जी आज हमें वो जानकारी देने वाले हैं। तो नील जी, आपका स्वागत है। पहले तो आपके बारे में थोड़ा सा मैं जानना चाहूँगी। आप UROLOGIST है तो आपने ये डिग्री कहाँ से प्राप्त की है?
मेरा M B B S two thousand thirteen में N H L medical college से हुआ है। इसके बाद मैंने जनरल सर्जरी में मास्टर ऑफ सर्जरी किया है, जो 2016 में मैंने बीजे मेडिकल कॉलेज अहमदाबाद से किया है और 2019 में मेरी एम सी एच यूरोलॉजी की स्टडी हुई है। और अभी मैं Love N Care Hospital Tadwadi में UROLOGIST की सेवा दे रहा हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। ऐसे अभी जो माहौल है, ऐसे माहौल में हम लोगों को जो जानकारी देने वाले हैं आज, क्योंकि हेल्थ अवेयरनेस के प्रोग्राम हमारे चैनल के द्वारा बहुत सारे होते हैं और अभी ये पूरा हेल्थ अवेयरनेस का ये हम महीना चलाएँगे, क्योंकि लोगों को अवेयर करना अभी बहुत ज़रूरी है। तो आज जो हमारा जो विषय है वो है किडनी की समस्या, पेशाब की समस्या, वो सब के बारे में हम आज जानने वाले हैं नील जी से। तो सबसे पहले मेरा क्वेश्चन यह रहेगा सर कि किडनी स्टोन क्या होता है और किस कारण से होता है?
अगर सिंपल लैंग्वेज में मैं अगर आपको समझाऊं तो किडनी स्टोन यानी कि किडनी में क्रिस्टल फॉर्मेशन होता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि अगर एक गिलास पानी में आप थोड़ा सा नमक डालेंगे तो वो पिघल जाएगा, पर अगर आप जैसे ज़्यादा नमक डालते जाएंगे तो वो पिघलेगा नहीं और उसके क्रिस्टल्स बन जाएंगे। तो ऐसा ही होता है कि जब हमारे शरीर में क्रिस्टल्स जैसे कि कैल्शियम ऑक्सलेट है, कैल्शियम फॉस्फेट है, यूरिक एसिड है, सिस्टीन है, अगर इनकी क्वांटिटीज़ बढ़ जाती है तो इसके क्रिस्टल्स फॉर्म हो जाते हैं और उसी का क्रिस्टल्स का धीरे-धीरे एग्रीगेशन होके उसके स्टोन बनते हैं। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि अगर पानी में हमने नमक डाला है और अगर पानी किसी तरीके से हम लोग कम कर देते हैं, जैसे पानी को उबालते हैं, तो वो जो नमक जो पिघल गया था उसका वापस से क्रिस्टल बन जाता है। ऐसा ही अपनी बॉडी में भी होता है। जैसे अगर पानी का लॉस हो जाता है, डिहाइड्रेशन होता है, तो उसकी वजह से स्टोन का फॉर्मेशन बढ़ जाता है।
अगर इसके कारण
जी, इसकी मतलब किडनी स्टोन की समस्या जब होती है किसी भी पेशेंट को तो आ, उसको पस, पता मतलब कैसे चलता है?
इसके मेन सिम्टम्स होते हैं कि बैक में आपको पेन होता है और ये पेन काफ़ी सीवियर होता है और कई बार ये पेन बैक से नीचे ग्रॉइन की तरफ भी रेडिएट होता है और कई बार स्क्रोटम या पेनिस में भी ये पेन रिफ़र होता है। इसके साथ साथ कई बार पेशाब में जलन होती है या फिर पेशाब लाल होना और जब दर्द काफ़ी सीवियर होता है तो उस टाइम वॉमिटिंग या फिर नोजिया जैसी कंप्लेन भी होती है। पेशाब रुक रुक के आना ऐसी समस्या भी हो सकती है और बहुत कम केसेस में ऐसा होता है कि आ, कोई सिम्टम्स नहीं होते। अगर दूसरे कोई रीज़न से पेशेंट का चाहे हम कोई इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं यूएसजी या सीटी स्कैन तो उसमें कई बार स्टोन पकड़ में आते हैं।
जी अ, तो स्टोन अगर होता है तो उसकी जांच मतलब कैसे टेस्ट कैसे कर करवाएंगे तो उसको पता चलेगा कि उसको स्टोन है।
अगर आपको ऐसी कोई सिम्टम्स होते हैं तो आपको आपके डॉक्टर की सलाह लेनी आवश्यक है। इसमें एक तो फिज़िकल एग्ज़ामिनेशन होता है जिसमें एब्डोमेन एग्ज़ामिनेशन से थोड़ा बहुत आइडिया आता है, पर कई बार हम लोगों को अल्ट्रासाउंड जो कि यूएसजी होती है एब्डोमेन की, वो करवानी पड़ती है। और अगर जैसे किसी पेशेंट को ऑपरेशन की आवश्यकता पड़ती है, जैसे कि स्टोन बड़ा होता है या फिर किडनी में सूजन होती है, तो ऐसे केस में हम लोग सोनोग्राफी के बाद ऑपरेशन से पहले पेशेंट का सीटी स्कैन भी एक करवा लेते हैं।
जी अ, मतलब इसकी स्टोन की ट्रीटमेंट कैसे होती है? जब स्टोन किसी को अगर वो टेस्ट करवा रहे हैं और उनको दिखा रहा है उनकी रिपोर्ट में तो उसकी ट्रीटमेंट हम कैसे करेंगे?
स्टोन की ट्रीटमेंट डिपेंड करती है स्टोन की साइज़ पे मेनली तो। जैसे कि अगर स्टोन छोटा है, पाँच मिलीमीटर से कम साइज़ का है, तो मोस्टली ये केसेस में जैसे दवाई गोली या पानी से कई बार ये स्टोन निकल जाता है, पर ऐसा हर एक केस में ज़रूरी नहीं है। पाँच मिलीमीटर से छोटा स्टोन भी कई बार यूरेटर जो कि पेशाब की नली होती है उसमें अटक सकता है, जिसकी वजह से किडनी में सूजन आ सकती है और इसकी वजह से किडनी में इन्फेक्शन हो सकता है और काफ़ी दर्द होता है। तो ऐसे केसेस में भी ऑपरेशन की आवश्यकता पड़ सकती है। पर जो स्टोन दस मिलीमीटर से ज़्यादा है तो वो अपने आप दवाई गोली या पानी से निकलने के चांसेस काफ़ी कम होते हैं। तो ऐसे केसेस में ऑपरेशन करना ही एडवाइजेबल रहता है। और जो पाँच से दस एम एम के बीच का जो स्टोन है उसमें around sixty to seventy percent cases में कंजर्वेटिव मैनेजमेंट यानी कि दवाई गोली और पानी से स्टोन निकल सकता है। पर अगर चौदह दिन के बाद ये पाँच से दस मिलीमीटर का स्टोन अगर नहीं निकलता है तो ऐसे केसेस में भी ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ सकती है।
अ, जी सर, अ, मतलब काफ़ी लोगों को एक है हमारे मतलब गुजराती में कहो या तो अ, कोई भी ऐसा है कि जब किसी को स्टोन होता है तो सबसे पहले एक पुराने ज़माने में लोग कहते हैं कि स्टोन होता था तो डॉक्टर के पास नहीं जाते थे, अपने आप ही वो स्टोन निकाल लेते थे, कुछ भी मतलब घर का इलाज करो या कुछ भी करो। तो क्या ये किडनी स्टोन जब होता है ट्रीटमेंट करवाते नहीं है, घरेलू इलाज या दवाई लेके वो पेन किलर भी ले लेते हैं, तो ये सब क्या सही है या उनको सही तरह से करवाना ज़रूरी है? क्योंकि अ, चलो इससे पेन किलर लिया और सही हो गया, लेकिन वो वापस होने के चांसेस, तो ये सब बार, के बारे में बताइए।
जैसे कि मैंने बताया कि जो स्टोन की साइज़ पाँच मिलीमीटर से कम है तो उसमें जनरली हम लोग दवाई देते हैं और ऑपरेशन हम लोग खुद पेशेंट को बोलते हैं कि इसके लिए ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है, प्रोवाइडेड कि यूरिन में इन्फेक्शन ना हो या फिर किडनी में सूजन ना हो। तो ऐसे केसेस में ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं रहती और दवाई गोली से काम चल जाता है। पर जैसे कई बार स्टोन की साइज़ बड़ी होती है तो उसकी वजह से ऐसा होता है कि जो पेशाब में से, जो किडनी से जो पेशाब आता है उसमें रुकावट होती है, धीरे धीरे किडनी में सूजन बढ़ जाती है। अब दवाई लेने से टेम्परेरी रिलीफ मिल जाती है और थोड़े दिनों बाद वापस ऐसे सिम्टम्स आ सकते हैं कि जैसे पेट में दर्द होना, उल्टी वगैरह होना, ऐसा बार बार होता रहता है। लॉन्ग टर्म में ऐसा हो सकता है कि किडनी की सूजन बढ़ जाती है धीरे धीरे किडनी का फंक्शन कम हो जाता है और कई बार किडनी का फंक्शन बिल्कुल कम हो जाता है। ऐसे केसेस में हम लोग स्टोन का इलाज भी नहीं कर सकते और फिर पेशेंट को जब किडनी ख़राब हो जाती है तो किडनी निकालने की आवश्यकता पड़ती है।
दर्शक मित्र, ये आज हम जो बात कर रहे हैं Dr NEEL PATEL के साथ, और वो है UROLOGIST CONSULTANT, और आज जो बात कर रहे हैं वो है किडनी और पेशाब की समस्या के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो अ, सर, अगला मेरा जो क्वेश्चंस रहेगा वो है, काफ़ी लोगों को पेशाब के लिए बार-बार जाने की अ, अ, और पेशाब रुक रुक के होने की तकलीफ़ होती है, तो उसमें उनको क्या करना चाहिए और उसका इलाज क्या है?
जैसे कि आपने बताया कि कई लोगों को पेशाब बार बार होने की या पेशाब रुक रुक के आने की तकलीफ़ होती है। ये समस्या बड़ी बड़ी उम्र जैसे कि 50-60 साल से बड़ी उम्र के लोगों में काफ़ी कॉमन है। मैं आपको रफली बताऊँ तो दो से out of five almost two people have such problems, तो ये काफ़ी कॉमन है। और कई लोग ऐसा मानते हैं कि ये उम्र के हिसाब से ऐसा होता है और इसकी तरफ ध्यान नहीं देते, जिसके कारण उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ ख़राब होती है, रात की नींद ख़राब होती है और उनको इसकी वजह से और काफ़ी समस्याएँ भी हो सकती है। पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपको ऐसी तकलीफ़ है तो इसका इलाज बिल्कुल संभव है।
इससे कोई डरने वाली बात नहीं है और अगर आप इसका इलाज करवाते हो तो इससे आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ भी काफ़ी इम्प्रूव होती है। अगर फीमेल में बताऊँ तो फीमेल में ये प्रॉब्लम पचास के जो मेनोपोजल फीमेल है उसमें काफ़ी कॉमन होता है। जैसे कि उम्र बढ़ती है तो उसकी वजह से जो पेल्विक फ्लोर के मसल्स होते हैं वो लैक्स हो जाते हैं, तो इसकी वजह से उनको पेशाब में ज़ोर लगाना, पेशाब रुक रुक के आना, ऐसी समस्याएँ हो सकती है। तो इसके लिए ट्रीटमेंट्स अवेलेबल है। मोस्टली इसमें ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती, कुछ दवाई या एक्सरसाइज से ये बीमारी ठीक हो सकती है। और अगर पुरुषों में मैं बताऊं तो पुरुषों में ये बीमारी मोस्टली प्रोस्टेट की वजह से होती है, तो उसकी वजह से ये पेशाब रुक रुक के आना, पेशाब करने में ज़ोर लगाना, रात को नींद में से उठ के पेशाब में करने के लिए जाना पड़ना, यह सब तकलीफ़ होती है। तो इसके लिए भी ट्रीटमेंट्स अवेलेबल है।
जी आ, सर बार बार मतलब यूरिन में इन्फेक्शन होने की लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है और अभी जो सीज़न हमारा चल रहा है गर्मी का तो गर्मी में लोग पानी कम पीते हैं तो मेरे ख्याल से उन उसकी वजह से ये इन्फेक्शन लगना या यूरिन ना होने की वजह से इन्फेक्शन होना तो उसमें क्या कर सकते हैं?
जैसे कि देखा गया है कि काफ़ी लोगों को जो पेशाब बार बार होना, पेशाब रोक ना पाना, रात को बार बार पेशाब होना, ऐसी समस्याएं होती है। वो लोग खुद अपनी मर्ज़ी से पानी का इंटेक जो होता है वो कम कर देते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि पेशाब कम फॉर्म होता है और पेशाब बार बार जाना, रात को उठ के जाना, ये सब सिम्टम्स में थोड़ी बहुत रिलीफ मिल सकती है। पर इसकी जो साइड इफ़ेक्ट्स अगर होती है, ताकि बॉडी में जो पानी का लेवल है वो कम हो जाता है, इसकी वजह से आपको स्टोन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो अगर आपको ऐसी समस्या है तो ऐसा बिल्कुल एडवाइजेबल नहीं है कि आप खुद पानी का इंटेक कम कर दो। पानी का इंटेक नॉर्मली 1.5 टू 2 लीटर्स जितना, यानी कि 10 से 12 ग्लास जितना डेली होना चाहिए। अगर आपको ऐसी कोई तकलीफ़ होती है तो आप अपने UROLOGIST का संपर्क कीजिए, इसकी ट्रीटमेंट्स अवेलेबल है, इससे कोई डरने वाली बात नहीं है और दवाई गोली से ये ट्रीटमेंट का, दवाई गोली से ये तकलीफ़ काफ़ी हद से कम हो सकती है।
जी सर एक वो था कि इन्फेक्शन का लक्षण क्या होता है? मतलब जब यूरिन में इन्फेक्शन होता है तो काफ़ी बार कई बार पता भी नहीं चलता है तो उसके लक्षण क्या होते हैं?
यूरिन में इन्फेक्शन होने का मेन लक्षण है बार बार पेशाब होना, पेशाब में कंट्रोल ना रहना। अगर आपको पेशाब आती है तो आप रोक नहीं सकते, आपको भाग के जाना पड़ता है। कई बार ऐसा होता है कि आप बाथरूम में पहुंचो उससे पहले थोड़ा बहुत कपड़ों में लीकेज हो सकता है, पेशाब करने में जलन होना, कई बार थोड़े लाल पेशाब होना, और अगर इन्फेक्शन ज़्यादा है, जैसे कि थोड़ा ब्लड में स्प्रेड हो गया है, तो इसकी वजह से फीवर आना, थोड़ा नोजिया, वॉमिटिंग, भूख कम होना, ये सब सिम्टम्स भी हो सकते हैं।
जी। काफ़ी लोग पेशाब बार बार जाने की वजह से पानी पीना कम कर देते हैं, जो हमने अभी इसी के बारे में बात की है, लेकिन जिसे जो तकलीफ होती है वो क्या क- कम हो सकती है, उसे उसी के लिए कोई एडवाइस आप दे सकते हैं सर?
मोस्टली ये जो पेशाब बार बार होने की तकलीफ़ है उसको ओवर एक्टिव ब्लैडर बोलते हैं मेडिकल टर्म्स में। इसके दो रीज़न्स हो सकते हैं, एक प्राइमरी होता है और एक सेकेंडरी होता है। सेकेंडरी ओवर एक्टिव ब्लैडर में जनरली कोई इन्फेक्शन होता है या फिर कोई कैंसर हो सकता है पेशाब की थैली का, या फिर प्रोस्टेट की ग्रंथि है जो पेशाब के रास्ते में रुकावट पैदा करती है, जिसकी वजह से पेशाब ब्लैडर जो होता है वो पूरी तरीके से एम्प्टी नहीं होता और पेशाब बार बार जाना पड़ सकता है। तो पहले ये डायग्नोस करना ज़रूरी है कि ऐसी तकलीफ़ क्यों हो रही है। इसके लिए हमको सोनोग्राफी, यूरिन टेस्ट ये सब करके पता लगाना होता है कि ये तकलीफ़ क्या होती है, और अगर जब तकलीफ़ पता चलती है तो उस हिसाब से उसकी ट्रीटमेंट हो सकती है। ऐसा नहीं है कि इसकी कोई ट्रीटमेंट पॉसिबल नहीं है, सबकी ट्रीटमेंट पॉसिबल है मॉडर्न साइंस में, और इससे क्वालिटी ऑफ लाइफ काफ़ी इम्प्रूव हो सकती है।
बट पानी पीना कम नहीं करना चाहिए इसकी वजह से जी पानी आप ज़्यादा से ज़्यादा पियोगे तो मेरे ख्याल से ये सब चीज़ें आपको मुश्किल मतलब ज़्यादा नहीं होगी।
यस, बिल्कुल, पानी पीना कम नहीं
अ, सर ये अ, हमने बात किडनी की ही हम लोग कर रहे हैं, तो अ, किडनी खराब होती है तो वो कैसे पता चलता है, उसके संकेत क्या है, उसके लक्षण क्या है, उसके बारे में सर बताइए।
कर। किडनी ख़राब होने का हमारे देश में मोस्ट कॉमन रीज़न है स्टोन। स्टोन को जब हम लंबे समय तक इग्नोर करते हैं, उसकी तरफ ध्यान नहीं देते, तो उसकी वजह से किडनी पे है जो वो सूजन धीरे धीरे बढ़ जाती है।
जी। जी।
अब जैसे सूजन बढ़ती है तो किडनी का जो काम करने की जो क्षमता है वो धीरे धीरे कम होती जाती है, और थोड़े कुछ सालों बाद अगर जिसको अगर हम लोग इग्नोर करते हैं तो कुछ सालों के बाद किडनी काम करना बिल्कुल बंद हो जाती है। तो अगर ये तकलीफ़ एक ही किडनी में है तो दूसरी किडनी नॉर्मल काम करती है, तो ऐसे में जो अफेक्टेड किडनी है उसको रिमूव करना करना पड़ता है। ऐसे केसेस में स्टोन की ट्रीटमेंट पॉसिबल नहीं है। अगर किडनी अच्छे से काम करती है तो ही स्टोन की ट्रीटमेंट हम लोग कर सकते हैं, पर जो किडनी ख़राब हो चुकी है तो उसमें स्टोन की ट्रीटमेंट नहीं करते, उसमें पूरी किडनी निकालनी पड़ती है, जो काफ़ी मेजर ऑपरेशन होता है।
जी। जी।
उसके सामने अगर जो हम लोग उसका जल्दी इलाज करवा लेते हैं, डायग्नोस होता है और उसका जल्दी हम लोग ट्रीटमेंट करवा लेते हैं, तो सिर्फ स्टोन निकाल के हम लोग किडनी को बचा सकते हैं।
जी। जी।
और कई बार ऐसा होता है कि स्टोन दोनों किडनी में होते हैं, तो अगर दोनों किडनी ख़राब हो जाती है तो इसकी वजह से काफ़ी तकलीफ़ हो सकती है।
जी। जी।
ऐसे केसेस में पेशाब आना बिल्कुल बंद हो जाना, शरीर में सूजन आना, ब्रेथलेसनेस होना, जैसे सांस फूल जाना, और ये सब तकलीफ़ हो सकती है और फिर डायलिसिस और ट्रांसप्लांट और ये सब काफ़ी लंबा चक्कर हो जाता है।
जी।
तो बेटर है कि अगर आपको पता है कि आपको स्टोन की तकलीफ़ है तो आपके डॉक्टर को मिलो, एटलीस्ट इन्वेस्टिगेशन करो, पता चले कि स्टोन कैसा है, क्या तकलीफ़ है, और जैसे आपको डॉक्टर बताते हैं वैसे आप ट्रीटमेंट उसकी आगे बढ़ाओ।
जी सर, पर आजकल ऐसा देखा है कि हम पहले तो ऐसा था कि एज होती है फिर किडनी की प्रॉब्लम आती है, लेकिन आज का जो जंक फूड वगैरह जो है, आज का जो जनरेशन है उसी में यंग जनरेशन को भी ये प्रॉब्लम आती है, तो उनको क्या करना चाहिए?
जैसे कि आजकल यंग पीपल में फास्ट फूड और जंक फूड का ट्रेंड ट्रेंड काफ़ी चल रहा है।
जी।
अब ऐसा होता है कि इसमें सॉल्ट ज़्यादा होता है। अब आप ज़्यादा सॉल्ट कंज्यूम करोगे तो उसकी वजह से कैल्शियम जो होता है वो यूरिन में ज़्यादा एक्सक्रीट होता है और इसकी वजह से कैल्शियम ऑक्सलेट के स्टोन बढ़ते हैं, बनते हैं।
जी। जी।
दूसरी चीज़ है कि जंक फूड खाने से वज़न बढ़ता है, ओबेसिटी होती है, जो भी एक रिस्क फैक्टर है स्टोन फॉर्म होने का।
जी।
तो पहले ऐसे देखा जाता था कि स्टोन जो होता है वो मिडल एज में यानी कि थर्टी टू फिफ्टी ईयर्स की एज में ज़्यादातर देखने को मिलते थे, पर आजकल हम लोग देख रहे हैं कि छोटे बच्चों में मे बी स्टोन की
हाँ जी, बहुत मतलब लोगों को ये स्टोन की बीमारी जो है, मतलब स्टोन होना बहुत कॉमन बात हो गई है।
यस।
तो इसीलिए मेरा ये क्वेश्चन था कि बहुत सारे ऐसे हमारे दर्शक होंगे कि आज उनको अच्छे से जानकारी मिल रही है और आपसे हम ले रहे हैं। जी सर बताइए।
तो जैसे मैंने बताया कि ज़्यादातर जंक फूड या फिर animal protein, non vegetarian foods खाते हैं, तो उसमें भी नॉन वेजिटेरियन फूड में यूरिक एसिड बॉडी में ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, तो जिसकी वजह से स्टोन बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
जी।
तो बेटर यही है कि आप जंक फूड से दूर रहे, एनिमल प्रोटीन बन सके उतना कम खाइए, पॉसिबल हो तो डेली फ्रूट्स खाइए। फ्रूट्स में क्या होता है कि जैसे साइट्रे साइट्रेट होता है, जिसकी वजह से स्टोन फॉर्मेशन के चांसेस कम हो जाते हैं।
जी।
पानी खूब सारा पीजिए, तो उसकी वजह से स्टोन होने के चांसेस कम हो जाते हैं। अच्छा, दूसरी बात देखते हैं हम लोग कि लोग आजकल काफ़ी बिजी रहते हैं, लोगों को पता है कि 10 से 12 ग्लास पानी पीना है, पर होता ये है कि लोग इतने बिजी रहते हैं कि काम में भूल जाते हैं, कई बार पानी पीना भी भूल जाते हैं।
जी। जी। नहीं, पानी पीना भी भूल जाते हैं। जी। <laughs> जी सही बात।
तो उसकी वजह से भी स्टोन आजकल काफ़ी कॉमन देखने को मिलते हैं यंग पॉपुलेशन में।
जी। जी सर। अ, सर प्रोस्टेट क्या होता है और इससे अ, क्या तकलीफ होती है, इसके लिए क्या ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं?
देखिए, प्रोस्टेट एक छोटी सी ग्रंथि होती है जो पेशाब की थैली होती है, यूरिनरी ब्लैडर, उसके नीचे के भाग में होती है। अब जब उम्र कम, ये पुरुषों में ही होती है ग्रंथि, स्त्रियों में नहीं होती, पहली बात। अब जैसे उम्र बढ़ती है, पचास साठ की उम्र होती है, तो उसके कारण जो शरीर में हार्मोनल चेंजेस होते हैं उसकी वजह से ये ग्रंथि धीरे धीरे बढ़ती है, तो इसकी वजह से पेशाब के रास्ते में रुकावट पैदा हो सकती है। इसकी ये जो सिम्टम्स ऐसे ही होते हैं कि पेशाब बार बार जाना, रात को नींद में से उठ के पेशाब करने जाना, पेशाब करने में ज़ोर लगाना पड़ना, पेशाब रुक रुक के आना, या फिर कई बार ऐसा लगता है कि हमने पेशाब पूरा कर लिया है पर थोड़ा पेशाब अंदर रह गया है, ऐसा हमको फील होता है, तो उसकी वजह से पेशाब में रुकावट होती है। और अगर इस पे ध्यान ना दिया जाए तो पेशाब में रुकावट होने की वजह से किडनी जो जो ब्लैडर होता है उसमें स्टोन बन सकते हैं, या फिर किडनी पे बैक प्रेशर आता है जिसकी वजह से किडनी में सूजन आ सकती है, और बार बार इन्फेक्शन होना या फिर क्वालिटी ऑफ लाइफ भी कई बार ख़राब हो सकती है। तो प्रोस्टेट की अगर मैं आपको बताऊँ तो उसके लिए ट्रीटमेंट पॉसिबल है। आजकल मेडिकल ट्रीटमेंट से ही sixty to seventy percent cases जो है वो ट्रीट हो जाते हैं। दवाई देते हैं हम लोग, एक ही गोली जो रात को मोस्टली हम लोग देते हैं, तो उसकी वजह से काफ़ी इम्प्रूवमेंट हो सकता है। पर मैंने जैसे बताया कि अगर जिसको गोली से इम्प्रूवमेंट नहीं होता है, या फिर जिसको पेशाब की थैली में स्टोन बनता है, या फिर जिसको बार बार इन्फेक्शन होना, या फिर किडनी पे सूजन आ जाती है, तो ऐसे केसेस में प्रोस्टेट का ऑपरेशन करके इलाज करना पड़ सकता है। और इसमें यह है कि कोई चीर चीरा रखने की आवश्यकता नहीं होती है। आजकल सब एंडोस्कोपी से होता है, शरीर पे कोई चीरा नहीं होता, पेशाब के रास्ते से दूरबीन डालते हैं और प्रोस्टेट की ग्रंथि को हम लोग उसका वो पीसेस में निकाल देते हैं।
सर, अभी का जो माहौल है, कोरोना कोविड नाइन्टीन चल रहा है और उसमें ज़्यादातर जिनको किडनी की प्रॉब्लम हो या किसी भी अदर कोई भी प्रॉब्लम है, बीमारी है कोई भी, तो उनको ज़्यादा ये लग सकता है चेप कोरोना का, तो उसमें उनको कैसे ध्यान रखना चाहिए वो सर बताइए।
जनरली कोरोना के लिए हमको यही ध्यान रखना है कि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है, मास्क का उपयोग करना है, पानी हो सके तो गर्म पानी पीना है, फ्रूट्स अच्छे से खाना है, जंक फूड कम से कम खाना है, और ये सब खाने से करने से हमारी इम्यूनिटी है जो काफ़ी इम्प्रूव हो सकती है। कोरोना का इलाज ऐसे तो आज तक कुछ पॉसिबल नहीं है, अपनी इम्यूनिटी पे ही डिपेंड करता है। अगर अपनी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी तो आपको इससे कोई तकलीफ़ नहीं होगी। पर जिनको डायबिटीज़ या हाइपरटेंशन ये सब की तकलीफ़ है, या फिर जिनकी उम्र ज़्यादा है, उनको कोरोना होने के चांसेस और उससे कॉम्प्लिकेशन होने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा है। तो इनको खास ध्यान रखना चाहिए और हो सके इतना बाहर कम जाना चाहिए, सैनिटाइज़र का यूज़ करना चाहिए और अगर बाहर जाते हैं तो बाहर जा जाके आने के बाद तुरंत स्नान कर लेना चाहिए और बस यही जैसे सबको पता है वही सब ध्यान रखना चाहिए। ऐसे कोई स्पेसिफिक किडनी पे उसका इफ़ेक्ट नहीं होता है। मोस्टली इसमें लंग्स और यही इन्वॉल्व होते हैं। किडनी पे कोरोना का ऐसे कोई स्पेसिफिक इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है डायरेक्ट।
जी, मतलब जिसको है अगर किडनी की प्रॉब्लम और उनको चेप लगता है सपोज कि कोरोना हुआ है तो वो बोलते हैं कि उनका डेथ ही हो जाएगा, तो क्या ये पॉसिबल है सर?
नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है।
सब लोग इतने मतलब घबरा चुके हैं कि कोरोना अगर आया तो मैं मर जाऊंगा, बट ऐसा है नहीं।
नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
तो हम लोगों को लोगों को अवेयर करना है कि ऐसे न घबराए, तो इसीलिए सर आप बताइए।
यस यस, इसमें घबराने वाली बिल्कुल बात नहीं है।
<laughs>
अगर कोरोना पॉजिटिव आता है तो भी इसमें डेथ होने के चांसेस काफ़ी कम है। india में अराउंड थ्री परसेंट डेथ है। पर अगर मैं आपको बताऊं तो जैसे अगर आपको इन्फेक्शन आपके शरीर में है तो आपको सिम्टम्स होने के चांस भी सौ में से चालीस लोगों को सिम्टम्स आते हैं और जो चालीस लोगों को सिम्टम्स आते हैं उसमें से भी एक की डेथ होती है। तो यानी कि डेथ जो है वो काफ़ी कम है।
जी
तो ऐसा नहीं है कि अगर आपको कोरोना हो गया तो डेथ हो जाएगी, ऐसा कोई डरने वाली बात नहीं।
जी सर, थैंक you sir. और अभी ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चंस रहेगा, क्योंकि ये जो है क्वेश्चंस वो हमारे यंगस्टर्स के लिए है। आजकल यंगस्टर्स जो बॉडी बिल्डिंग का जो यंगस्टर्स को ट्रेंड चला है, मतलब सब लोगों को अपनी बॉडी बनानी है, उसके लिए जिम करते हैं, ये करते हैं, तो इसमें प्रोटीन सप्लीमेंट्स लेते हैं वो लोग, तो क्या ऐसे सप्लीमेंट से किडनी में कोई साइड इफेक्ट हो सकता है सर?
देखिए, मैं प्रोटीन सप्लीमेंट्स के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, पर यह है कि आपको प्रोटीन सप्लीमेंट्स का विवेकपूर्वक उपयोग करना चाहिए। जैसे मैं आपको बताऊं तो नॉर्मल एडल्ट की जो प्रोटीन रिक्वायरमेंट होती है वो पॉइंट एट मिलीग्राम पर केजी पर डे जितनी होती है। और अगर आपका वेट अगर जैसे मान लो सेवेंटी केजीज़ है तो फिफ्टी सिक्स ग्राम्स जितना प्रोटीन आवश्यक है। अब ये है कि खाने में हम लोग अगर प्रोटीन ले तो वो बेस्ट है, ना ना कि हम लोग सप्लीमेंट्स ले। पर अगर आप ज़्यादा एक्सरसाइज कर रहे हो और अगर आपको खाने में इतना प्रोटीन नहीं मिलता है तो आप प्रोटीन सप्लीमेंट्स ले सकते हो। प्रोटीन में लेने में कोई तकलीफ़ नहीं है, पर जो प्रॉब्लम होता है वो उसमें प्रिजर्वेटिव्स होते हैं और कुछ कुछ हैवी मेटल्स होते हैं, जिससे लॉन्ग टर्म में किडनी ख़राब हो सकती है। ऐसा नहीं है कि हर एक केसेस में होगी, पर उसकी साइड इफ़ेक्ट्स लॉन्ग टर्म में आती है, वो तुरंत कई बार पता नहीं चलता। ऐसा नहीं कि किडनी इफेक्ट होती है और काफ़ी ऑर्गन्स भी इससे इन्वॉल्व हो सकते हैं। तो मैं आपको वो यही सलाह दूंगा कि आप पॉसिबल हो तो प्रोटीन सप्लीमेंट्स ना लें, नेचुरल डाइट से जो प्रोटीन्स मिलता है उस पर कॉन्सेंट्रेट करें। काफ़ी सेलिब्रिटीज़ है जैसे अक्षय कुमार है, आयुष्मान खुराना है, ये इनकी अगर आप बॉडी देखेंगे तो काफ़ी अच्छी है। ये लोग कभी सप्लीमेंट्स नहीं लेते, ठीक है। तो आ, ऐसा नहीं है कि हर एक के लिए सप्लीमेंट ज़रूरी है, पर अगर आपको लेना है तो आप डाइटिशियन या डॉक्टर की एडवाइस ले। और एक स्कूप में जैसे मैं आपको बताऊँ तो twenty to thirty grams protein होता है, तो उससे ज़्यादा प्रोटीन ना ले। उससे ज़्यादा प्रोटीन लेने से ऐसा होता है कि जो प्रोटीन्स होता है अगर शरीर में ज़्यादा होता है तो उतना फ़िल्टर किडनी से होता है, ठीक है। तो उसकी ऑस्मोलैरिटी ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से वो पानी शरीर से खींच लेता है और शरीर में एक तरीके से वाटर लेवल कम हो जाता है, जैसे डिहाइड्रेशन हो जाता है, और इसकी वजह से स्टोन होने के चांसेस हो सकते हैं। और प्रोटीन्स लेने से कई बार ब्लोटिंग या जैसे कि गैस की तकलीफ भी इसकी वजह से हो सकती है। तो अगर आप प्रोटीन्स लेते हैं तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि आप पानी का इंटेक अच्छा रखें। और कई बार लोग ऐसा करते हैं कि जैसे कई काफ़ी हैवी एक्सरसाइज कर ली तो जैसे पेन होता है तो उसके लिए पेन किलर्स भी ले लेते हैं साथ में। तो आप प्रोटीन ले रहे हो, पानी कम पी रहे हो, ऑलरेडी बॉडी डिहाइड्रेटेड है और ऊपर से आप ये पेन किलर्स ले रहे हो, तो इसकी वजह से किडनी ख़राब होने के चांसेस काफ़ी हो सकते हैं। और इसका ऐसा नहीं है कि एक ही किडनी इन्वॉल्व होगी, इसकी अगर जो किडनी पे इफ़ेक्ट होती है तो जो दोनों किडनी पे होती है, ठीक है। तो इसकी वजह से फिर काफ़ी कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। ऐसे पेशेंट्स भी हमने देखे हैं कि जो यंगस्टर्स है वो मसल मास बिल्डअप करने के लिए एक्सेसिव प्रोटीन लेते हैं और उसकी वजह से दोनों किडनी ख़राब हो जाती है और फिर उनको डायलिसिस और रीनल ट्रांसप्लांट की भी ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आपको प्रोटीन लेना है तो आप डाइटिशियन या डॉक्टर्स की एडवाइस लीजिए, एक्सेसिव ना लीजिए और पॉसिबल हो तो उतना नेचुरल प्रोटीन्स अगर डाइट से मिल सकता है तो वही कंज्यूम कीजिए।
बहुत ही अच्छा सर। अभी आ, महिलाओं के लिए मैं कुछ आ, पूछना चाहती हूँ, क्योंकि महिलाओं में ज़्यादा यूरिन इन्फेक्शन की प्रॉब्लम होती है, तो महिलाओं को हम आज संदेश देंगे कि अगर ये यूरिन इन्फेक्शन न ना हो उसके लिए उनको क्या करना चाहिए।
महिलाओं में यूरिन इन्फेक्शन होने के चांसेस काफ़ी होते हैं। इसके काफ़ी सारे रीज़न्स हैं, जैसे कि महिलाओं में जो पेशाब का रास्ता और संडास का रास्ता है वो उसका जो डिस्टेंस होता है वो पुरुषों के मुकाबले थोड़ा कम होता है। तो मेनली जो जो हाइजीन प्रॉपरली मेंटेन नहीं होती कई बार, तो उसकी वजह से वो संडास के रास्ते से वो बैक्टीरिया होते हैं वो यूरिन की तरफ जा सकते हैं। तो इसकी वजह से फीमेल्स में काफ़ी ये यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन कॉमन होता है। दूसरा ये होता है कि जैसे उम्र बढ़ती है, मेनोपॉज आता है और ईस्ट्रोजन लेवल्स कम हो जाता है, तो इसकी वजह से भी जो वजाइनल एपिथेलियम में जो चेंजेस होते हैं उसकी वजह से यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
तो इसको इग्नोर नहीं करना है। अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो डॉक्टर की मार्गदर्शन ज़रूर लीजिए और इसका इलाज करवाइए।
जिनको भी ये आज हमारा जो कार्यक्रम था हेल्थ अवेयरनेस का, उसमें हमने आज बात की किडनी की समस्या और यूरिन की समस्या के बारे में और हम तो जिनको भी आज बहुत सारी मतलब जानकारी मिली होगी, आज हमारे साथ थे Dr NEEL PATEL जो Love N Care Hospital से है, UROLOGIST है। और जिसको भी कोई समस्या अगर है, आज के हमारे इस कार्यक्रम अगर आपने देखा है और कोई समस्या अगर आपको है, अगर आपको कोई सलाह लेनी है, अगर आपको इसका इलाज करना है, तो ज़रूर से आप डॉक्टर नील का संपर्क कर सकते हैं। नील जी, मैं आपको अ, कहना चाहूँगी कि हमारे दर्शकों को आप बताइए कि अगर आपके पास किसी को आना है तो वो कैसे आ सकता है?
जैसे कि मैंने बताया कि हमें अगर ऐसी कोई समस्या है तो इससे डरना नहीं है, साथ में इसको इग्नोर भी नहीं करना है और इसके इलाज पॉसिबल है और काफ़ी केसेस में मोस्टली 80-90 परसेंट केसेस में अगर ऑपरेशन की ज़रूरत भी पड़ती है तो ये दो तीन दिन में इसकी ट्रीटमेंट हो सकती है और बाद में दो तीन दिन के बाद नॉर्मल रूटीन वर्क भी वो लोग चालू कर सकते हैं। तो ये है कि अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो इससे डरना नहीं है, पहली बात। और दूसरी बात, अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो आप मेरा कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कांटेक्ट नंबर है double nine two five seven three eight one two five. Repeat करता हूँ, double nine two five seven three eight one two five. मैं Love N Care Hospital Tadwadi में मॉर्निंग में इलेवन टू वन और इवनिंग में ताड़वाड़ी surat में मॉर्निंग इलेवन टू वन और इवनिंग में सिक्स टू एट में अवेलेबल हूँ।
ताड़वाड़ी surat में। <laughs>
और अगर आपको surat में नहीं है और आप कहीं और दूसरे इलाके में रहते हैं तो आप मेरा टेलीफोनिक कंसल्टेशन भी कर सकते हैं। Thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर, ऐसे ही मार्गदर्शन आपने बहुत ही अच्छा हमारे दर्शकों को दिया है हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम में। अगर आप ऐसे ही प्रोग्राम देखना चाहते हैं और हमारे चैनल के द्वारा, तो ज़रूर हमारे चैनल को Facebook PAGE पर LIKE करिए, WEBSITE की विज़िट करिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। ऐसे ही कार्यक्रमों के साथ हम वापस फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। Thank you sir.
Thank you Yamini, nice talking to you.
Ji, thank you.